Hi everyone, स्वागत है आपका grow with skills में। आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं सम इफ्स फंक्शन की। हमने सम इफ को पहले एक्सप्लोर किया हुआ है, मैं वीडियो एंड में पुट कर दूंगी, जिसने नहीं देखी है जाके चेक कर लीजिएगा। आज हम सम इफ्स की बात करने वाले हैं। तो सम इफ और सम इफ्स में क्या डिफरेंस है? सम इफ में हम एक ही कंडीशन को दे सकते थे, बट सम इफ्स के अंदर हम एक से ज़्यादा कंडीशन को दे सकते हैं, मतलब मल्टीपल कंडीशंस और क्राइटेरिया इसमें हो सकते हैं। ठीक है, सेम एग्जांपल है बट सिचुएशन यहाँ पर डिफरेंट है। यहाँ पर क्या है, प्रोडक्ट आईडी के बेस पर हमें फाइंड आउट करना है। ये हमारी पहली कंडीशन है कि आईडी होनी चाहिए ये M O one zero one, okay. लेकिन एक और कंडीशन ये है कि क्वांटिटी भी टू होनी चाहिए। तो जिसकी क्वांटिटी टू है और I D M O one zero one है उसका हमें टोटल फाइंड आउट करके देना है, which means इन तीन कॉलम का हमें टोटल यहाँ पर चाहिए। ओके, तो यहाँ पर एक से ज़्यादा कंडीशन हो गई है, दो कंडीशन हो गई है, तो एक से ज़्यादा आप कितनी भी कंडीशन दे सकते हैं। ओके, अगर हम इसके सिंटैक्स की बात करें तो सम इफ्स के अंदर सम रेंज हमारा पहला आर्ग्यूमेंट होता है। सम इफ में जो था वो सम रेंज सबसे लास्ट आर्ग्यूमेंट था, यहाँ पर वही आर्ग्यूमेंट सबसे पहला आर्ग्यूमेंट है। Okay, then criteria range one, उसके बाद criteria one, criteria range two, criteria two and so on, ऐसे ही ये आगे बढ़ता रहेगा। ओके, तो अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले सम if function को पुट करते हैं, sum if S, okay, bracket open करेंगे। ये हमसे पूछ रहा है सम का रेंज, मतलब आपको किस चीज़ का रेंज चाहिए। जैसे हमें एज अ आउटपुट क्या चाहिए, टोटल चाहिए, तो टोटल हमारा क्या हुआ, आउटपुट हुआ। तो जो भी चीज़ हमें एज अ आउटपुट चाहिए वो हमारा हो जाएगा सम रेंज, दोनों के केसेस में, सम इफ में भी और सम इफ्स में भी। ओके, तो हम इसको ले लेंगे और एफ फोर प्रेस करेंगे फिक्स के लिए, कॉमा। अब हमें बोला है क्राइटेरिया रेंज वन, मतलब कंडीशन वन। तो रेंज जब बोला जाता है तो मतलब हमें पूरा कॉलम या पूरे रो को एक साथ देना पड़ता है, रेंज में हमेशा ये ध्यान रखिएगा। तो क्राइटेरिया रेंज वन का मतलब क्या है, जो हमारी पहली कंडीशन है उसकी रेंज हमें देनी है। तो पहली हमारी कंडीशन क्या है, I D, I D M O one zero one होनी चाहिए। तो इसकी रेंज का मतलब जहां पर ये आईडी मौजूद है उस कॉलम को हमें लेना पड़ेगा। ओके, तो आईडी है हमारी यहाँ पर, तो रेंज हो जाएगी ये पूरी। एफ फोर प्रेस कर देंगे, कॉमा। अब पूछ रहा है क्राइटेरिया वन, मतलब जो हमें ये रेंज दी है इस रेंज में से हमारा कंडीशन वाला पार्ट क्या है, मतलब हमें जो वैल्यू फाइंड आउट करनी है वो किस बेस पे फाइंड आउट करनी है। तो हमारी कंडीशन क्या है कि आईडी ये होनी चाहिए, मतलब M O one zero one वाले सेल को हमें सिलेक्ट करना है। ओके, आप सिलेक्ट कर सकते हैं या फिर मैनुअली यहाँ पर टाइप कर सकते हैं डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर। ओके, ये बात मैंने सम इफ में भी क्लियर की थी, यहाँ पर भी मैं बता रही हूँ। आप डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर लिख सकते हैं कि हमारी ये कंडीशन है, then आप कॉमा देंगे, उसके बाद आप क्राइटेरिया रेंज टू, मतलब सेकंड कंडीशन आपकी क्या है उसकी आप हमें रेंज दीजिए। तो सेकंड कंडीशन क्या है कि क्वांटिटी टू होनी चाहिए। तो क्वांटिटी हमारा किस में है, ये रेंज का मतलब ये वाला कॉलम हमें देना पड़ेगा। एफ फोर से इसको भी फ्रीज कर देंगे, कॉमा करेंगे। अब जो हमने रेंज दी है सेकंड वाले पे उसकी कंडीशन क्या है, मतलब क्या वैल्यू है जिसके बेसिस पे फाइंड आउट करना है, क्योंकि इसके अंदर तो बहुत सारे नंबर हैं, तो फाइंड आउट किसके बेसिस पे करना है, टू के बेस पे। तो हम डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर लिख देंगे टू। ओके, अब ब्रैकेट करेंगे क्लोज। ऐसे ही आप मल्टीपल कंडीशंस दे सकते हैं अगर आपकी और भी है। पहले आपको उस कंडीशन की रेंज देनी है, then condition क्या है वो देनी है, फिर सेकंड रेंज और सेकंड कंडीशन, फिर third range third condition. Okay, ये ऐसे ही आगे बढ़ेगा, कंफ्यूज इसमें बिल्कुल मत होइएगा। एंटर कर देंगे तो हमारे पास आउटपुट आ गया है। ओके, अब सेम इसी को हम एक बार सेल के थ्रू करके देखते हैं। यहाँ पर तो हमने मैनुअली कंडीशन दी थी, अब हम दूसरे वाले कॉलम पे करके देखते हैं। Sum if S bracket open, sum का रेंज तो ये वाला हो जाएगा F four comma criteria range one, तो रेंज फर्स्ट ये वाली हो जाएगी, कॉमा। अब क्राइटेरिया वन पूछ रहा है, तो क्राइटेरिया वन में अब हमें सेल देना है। मैनुअली हम नहीं लिखेंगे डबल इन्वर्टेड कॉमा के अंदर, हम सेल को देंगे क्योंकि अगर कभी हमारी कंडीशन चेंज होती है तो हम वो कर पाएँ। ठीक है, तो अगर हम यहाँ पर सेल को ले लेते हैं, हम चाहे तो इस सेल को सिलेक्ट कर सकते हैं या फिर हम इसको सिलेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि दोनों में ही हमारी कंडीशन लिखी हुई है। ओके, तो हम ये वाली कर लेते हैं ताकि अगर कभी कंडीशन चेंज हो, सपोज हमें किसी और कोड के ऊपर फाइंड आउट करना हो तो वो वाला कोड हम यहाँ पर लिख देंगे और वैल्यू हमारी सेम आ जाएगी। ओके, तो एफ फोर कर देते हैं, कॉमा। अब सेकंड का रेंज देना है, तो सेकंड वाली ये है, इसको भी फ्रीज करेंगे, कॉमा। सेकंड वाली कंडीशन क्या है, टू, तो ये वाला हम सेल ले लेंगे इस बार, एफ फोर, और कर देंगे ब्रैकेट क्लोज। तो दोनों का आउटपुट सेम आया है। आप जैसे मर्जी वैसे आर्ग्यूमेंट को पास कर सकते हैं, चाहे तो मैनुअली इन्वर्टेड कॉमा के अंदर या फिर सेल का रेफरेंस देके, आउटपुट दोनों का सेम आएगा। ओके, चलिए इसको एक और एग्जाम्पल के साथ अंडरस्टैंड करते हैं। यहाँ पर क्या है, हमारे पास कुछ प्रोडक्ट्स हैं और कुछ उनकी क्वांटिटी है।
तो क्वांटिटी जो है वो less than equal to sixty होनी चाहिए और प्रोडक्ट क्या है, चॉकलेट होना चाहिए। ये दो कंडीशन है, ये दोनों मैच करनी चाहिए और उनका हमें टोटल चाहिए। ओके, इनका हमें टोटल फाइंड आउट करना है। तो चलिए यहाँ पर अब हम फॉर्मूला पुट करते हैं। सम इफ्स, सम का रेंज हमें क्या चाहिए, टोटल चाहिए, तो सम का रेंज हो जाएगा ये F four comma criteria range one क्या है, ये है हमारा क्राइटेरिया रेंज वन, क्वांटिटी हम दे रहे हैं ये वाला, तो एफ फोर कॉमा अब क्राइटेरिया वन क्या है, कंडीशन क्या है, वो ये है, एफ फोर करेंगे कॉमा अब सेकंड कंडीशन की रेंज क्या है, क्राइटेरिया रेंज टू देना है हमें, तो सेकंड कंडीशन है प्रोडक्ट, तो प्रोडक्ट वाली रेंज को दे देंगे। ओके, एफ फोर कॉमा अब उस रेंज में से हमारी कंडीशन क्या है, किसके बेस पे फाइंड आउट करना है, तो बेस क्या है, चॉकलेट के बेस पे, तो चॉकलेट वाले सेल को सिलेक्ट कर देंगे, एफ फोर करेंगे और ब्रैकेट क्लोज और एंटर। एंटर करते ही हमारे पास आउटपुट आ जाएगा। आप इसमें भी मैनुअली क्वांटिटी को less than equal to sixty दे सकते हैं और प्रोडक्ट की जगह पे जहाँ पे हमें क्राइटेरिया सेकंड देना है वहाँ पर हम चॉकलेट दे सकते हैं। ओके, मैनुअली भी दे सकते हैं जैसे हमने इस वाले फंक्शन में किया था, और आप सेल का रेफरेंस भी दे सकते हैं। ये आपकी प्रेफरेंस है, जैसे आपको ठीक लगे आप वैसे कर सकते हैं। I hope अब आपको सम इफ और सम इफ्स में डिफरेंस पता चला होगा। सम इफ जो है वो सिंगल कंडीशन पे काम करता है और सम इफ्स जो है वो मल्टीपल कंडीशन पे काम करता है, मतलब एक से ज़्यादा कंडीशंस पे। ओके, आज की वीडियो यहीं पे ख़त्म करते हैं, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके जाइएगा। And I will see you on my next one. Thank you so much, bye bye.